नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल गीता रसोई में आप सभी का हारदिक स्वागत है। दोस्तों आज मैं बनाने जा रही हूं चना का साग जो की अपने खेतों से तोड़कर लाएं। सबसे पहले इस चने के साग को हम हसीय से काट लेंगे। हमकर दोस्तों हेसे क्ट ही नहीं कटेगर जैस कर अधैनल के एक सब्सक्झा weighted days जब कर दोस्तों बारीक नहीं दें और द वारीक नहीं कटेगा जैसे लुम की दार जैसा अ सब्सक्राइब इस तरीके से इसको काटना है देखिए मैंने साग को बारीकी से काट लिया है देखिए दोस्तों इतना ही बारीक इसको काटना है दोस्तों एक बरतन में दो गिलास पानी डालेंगे अब थोड़ा इसमें नमक डाल देते हैं दोस्तों अब इसको खौलने देते हैं दोस्तों पानी खौलने लगेगा तब इसमें आदी काटोरी उरत की दाल डालेंगे दाल को थोड़ा पकने देते हैं इसको थोड़ी देर बाद इस दाल को देख लें कि ये दाल आदी पकी होनी चाहिए अब हम अपना दुला हुआ चना का साग इसी में डाल देंगे अब इस चने के साग को हम 2-4 मिनट के लिए ऐसे ही तोन देते हैं जब तक हमारा साग पक रहा है जब तक आदी कटोरी बेसन लेकर इसको घोल करके उसमें चने के साथ में डालेंगे बेसन को इस तरीके से पानी से घोल लेना है कि लिए इसमें गुल्तिया आना पड़ जाना है अब हमारा बेसन का घोल तैयार है अब इस घोल को साग में डाल देते हैं अब हम इसको चाय से चलाते रहेंगे जब तक साग बनकर तयार नहीं हो जाएगा यह साग हमारा बनकर तयार हो गया मैं देख़ने में भी कितना अच्छा लगा रहा है देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है आईए अब ये साग को फ्राई करते हैं हमें साग को फ्राई करने के लिए हम थोड़ी सी भींग लेते हैं और थोड़ा कटा हुआ टामाटर प्याज, लैसुन, मिर्ची, अद्रक बढ़ाई में थोड़ा तेल डालेंगे लैसुन डालेंगे लैसुन पत्ने के बाद देख डालेंगे पत्ने के बाद अद्रक डालते हैं अद्रक बड़ी सी भींग दाल लेते हैं इसमें प्याज टमाटर डालकर इसको पका लेगे अद्रक पकाने के गाज इसमें हम अपना साफ डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करनेंगे दोस्तों हमारा टेश्टी चने का साफ तयार हो गया है दोस्तों इस साग में देशी घी डालकर खाएं बहुत ही स्वात लगीगा अच्छी रेस्पी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी करें धन्यवाद